हेलो फ्रेंज मैं प्रियंका रहे हैं आप सब का आपके अपने चैनल लेट्स इस्टाइश टेडिम बहुत बहुत साथ करते हूं आज मैं आप सब के लिए सीटेट एक्जाम के लिए ईवेस का जो आप चेप्टर पढ़े थे सेल्टर आज से उसका पार्ट तू लेग आई आप मारे चैनल की प्लेइलिश्ट में जाएए जाकर उस पार्ट को देखिए क्योंकि उसने बहुत इंपर्टिंग क्वेस्टन है जो आपके एक्जाम में आने की पूरी सम्मान हो इस पार्ट में हम जली आवास के बारे में पढ़ेंगे इस तली आवास आवास के प्रकार बिविन राज्यों में अलग अलग प्रकार ख्रजो आवास पारे जाते हैं उन सब का दिन इसके पहले के पार्ट में कर चुके हैं तो चलिए हम आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज हम पढ़ते हैं जली आवास के बारे में तो आपको पता हैं जली आवास क को साब्दी करते हो तो आवास का साब्दी करते होते है वास इस्तान वास में मतलब रहना जिस इस्तान पर कोई व्यक्ति रहता है वो क्या होता है उसका आवास होता है जिससे हम अपने घर में रहते हैं तो यह हमारा आवास होता है और मनुस के आवास कैसे होते हैं मुकता दो zur श्रशतार के चैन।ो जड़ने। आशतार अलों को गताएं पर अीजिता है जेल में निवास कर रहे हुए तो शोचन कैसे होुए तो जली जीजन सुसन के लिए का करते है जल में गुली ऑक्सीजन का प्रियोग करते है जल में गुली ऑक्सीजन का प्रियोग करते है जली जीजन का करते है जल में गुली ऑक्सीजन का प्रियोग करते है जली जीजन का करते है जल में गुली ऑक्सीजन का प्रियोग करते है का मतलब क्या अदर जल में आक्सीजन की कमी हो जाने पर जो होता है तो उसे क्या पुलता है यूट्रूफिकेशन और जली जियुजनतों को स्वसनी अंग क्या होता है मतलब किस अंग के दौर स्वसन करते तो जली जियुजनतों को स्वसनी अंग उसका क्लोम होता है क्या होता है क्लोम जैसे मनुस्त को सुसनियंग क्लोम को कई गलफड़े भी लिखतेता है हम चलिए पढ़ते मानों की जली आवाज मानों निवास करते हैं पहले क्या हाउस बोट के बारें पढ़ते हैं हाउस बोट क्या होते हैं इसका आपके अंसियाटी के बुक में उलेगी है लकड़ी से निर्मीज होती है साथ सदा क्या होती है पानी के ऊपर तरती रहती है हाउस बोट जैसे आप देखिए इस तरह से होती हाउस बोट इसका प्रियोग मुक्ता क्या होते हैं स्त्री नगर व चोडाई होती है अब तर आपको पता है जम्मू को प्रयोग करते हैं और हाउस्पूट के लंबाई लगभाग अस्य फूटत होती है हाउसबूट चटों पर एक लकड़ी के खास डिजाइन बनी होती है जिसे क्या कहते है खतम बंद क्या होता है कस्मीरी आउसबोट जो थी केरल के आउसबोट में कोई डिजाइन नहीं होती लिकिन जो कस्मीरी आउसबोट होती है उनकी चतोबर लकड़ी के खास डिजाइन होती है जिसे क्या कहते हैं खतम बंद कहते हैं जैसे यह आप डिजाइन दे सकते हैं इस तरह से खास डिजाइन बनाई जाती है इस डिजाइन को क्या कहते हैं खतम बंद कहते हैं और कई पर पूछ यह डिजाइन डिखती कैसी है तो यह डिजाइन जिक्सा जैसी जिक्सा क्या एक प् जो लकडी की डिजाइन में आते हैं जिसे जिक्सो पदल जैसा दिखता है तो आप से कई पूछ सकते हैं खतम बन क्यों लकडी की एक आप पड़ती है जिसका मुक्तिए आप यह कहां करते हैं कस्मीर में हांस बोट में करते हैं अब हम चलिए पड़ते हैं डोंगे के बारे में डोंगे क्या होता है कस्मी में पाई जाने हो यह नकासी रहीत हाउस बोट होती है डोंगे भी क्या है एक परकार के हाउस बेंड है लेकिन इस परकार के हाउस बोट में क्या होता है नकासी नहीं होती जैसे आप यह देख सकते को आपको इसपन का मिल्गीं अलग अलगे रहे सब रहते हैं कि अलगए अलग अलग कम्रे भी अथा आ कीसली पले कि ने का मुत है क्वारी का कि saint पर निजिसकर करते Wick आपशे मेरा मुनी कहले है नियुकल消 स्टाइब १। An के उसको कहते है तो तोमसे कहते हैं काहbank कहते हैं तो कहते हैं किस अब हम पढ़ते हैं जियू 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 ज भैस, कुता, गधा, घोडा, हाथी, गैंडा, ये आपके सब क्या इस्तली जू है, क्योंकि गाए आपकी कहा निवास करती, इस्तल में निवास करती, भैस आपकी इस्तल में निवास करती, कुता इस्तल में निवास करता है, गधा इस्तल में निवास करता है, घोडा, हाथी, गैंडा यह सारी क्या इस्तल में निवास करते हैं कई बच्छों को क्या होता है कन्फ्यूजन हो जाते हैं गैंडा क्या एक पर करकर के इस तलीजी हुए ठीक है अब चलिए हम आगे पढ़ते हैं आगे की जैसे आप यह देख सकते चीता जिराब यह सब क्या इस तल पर यह त करते हैं क्या नवास करते हैं तो इनको अपर उभछर में रichtigते जांव बॉबरणा के रहते हैं और वक्समास साप क्या होता है जल में रहते हैं मेंडाग। जीसी कंद मेंहें जले भी रह सकता हैं तो यह सब क्या होते हैं उभैचर होते हैं मजरमच मजरमच कैसे कच्छव यह साब मध केंद। जल में निवास करने वाले क्या कर दो जो और उजले जैसे मचली भेल tweester हैं यह सारे कें जली जीओ मैं मãoतने हैं मानों को सुसनियंग क्या होता है फेफडा होता है अब हम चलिए आगे पढ़ते हैं आगे हम पढ़ते हैं जिसे साप साप कैसा जली भी है ता ता स्तली भी है लेकिन वेल वेल कैसे जली जिए हैं क्योंकि वेल क्या होती है जल में निवास करती है यह कुछ पॉइंट है जिसमें बच्चे कई वर confusion हो जाता है जैसे आक्टोपस, वेल मचली, समुद्री गाए, स्टार फिच, डार्क फिच यह सब आप क्या जली जू है कई वर बच्चों को इसमें confusion हो जैसे समुद्री गाए है इस्टार फिच, डार्क फिच, इन सब क्या आप से नाम पूछ लेता है यह ऐसे दे सकते हैं कि इनमें कौन से जली जू नहीं है यह कौन से स्टरी जू नहीं है इन सब को याद रहे हैं जैसी आक्टोपस, यह आक्टोपस के एक प्रकार का जली जू है अगर अभी तक आपने उस टॉपिक को नहीं देखा तो हमारे चैनल के प्लेडिश में जाकि उसमें डिटेल से पढ़ी जाए तो चलिए जैसे काववा क्या होता है की पेड़ की सबसे उची डाल पर गोशला बनाता है या कईवर चौन सा पची जो सबसे उची डाल पर गोशला बनाता है या कई पर आफसे वेसे पूछ सकते है कौवा गोसला किसका दोरा बनाता है तो कौवा लक्डियां, तार के दोरा गोसला बनाता है ये जैसे कौवा ये इसका फ़िगर अपकी Carolina प्रश्व में दिया हुआ तो एक कोयल एक ऐसे पत्षी है जो अपने अंडे किसी दूसरे के गोसले में देती है किसके गोसले में देती है कोवे के अब फिर यह दिखिए आपके कोयल की इमेज दी हुई है अब यह को चिडिया होती है दर्जिन चिडिया का करती है पत्तों को सीकर अपना गोसला बनाती क्या करतेrás lay-catch मेरी निलाली जैसी सिलनी वाले पत्य सिलकर घर भनाऊ इस चड़िया का नाम किया जुस तरह से अपना शैडीक में दिया टौन सी चड़िया दर्जिया क्या करती पत्यों से सीकर अपना गोसला बनाती है और कल्चेडी चडिया कहा करती पत्रों के तो कुसको तो बहुत अच्छे तो कौन सी चडिया जोटे डाल पर लिटकता हुआ बनाथा तो किसको वीवर वड़ के लुचे लिटकता हुआ बनाती है फाक्ता पच्छी जो भत है जाणी यह को चील सबसे उचे पेड़ पर अपना गोसला बनाती है यह पॉइंट आपसे पूछ सकते हैं क्या पर फंक इतने ज्यादा होते तो उड़ने मुसको ज्यादा बहुत नहीं पाती क्या करती है जाड़ी और पेड़ के नीचे एक तो फोड़ पर अपने अंडे या किसी होते हैं कि कैसा पच्छी है जो ओड नहीं पाते इसलिए करते हैं जमीन में गढ़ा कोद कर उसमें अंडा देती है इस तरह आज में आवाज से प्रसल्टर चेप्टर को करते रही हैं अगर यह वीडियो आपको हेलफफुल लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें था वीडियो को लाइक करें ओके फ्रेंड थैंक्यू फार वाचिंग दे वीडियो